25 मई यानी आने वाले सोमवार से घरेलू उड़ानों को करीब दो महीने बाद शुरू किया जा रहा है। हालांकि बहुत कुछ पहले जैसा नहीं होगा। घरेलू उड़ानों के लिए ज़रूरी गाइडलाइंस और एसओपीज़ पहले ही जारी किए जा चुके हैं। हवाई अड्डे पर फिजिकल चेक इन नहीं होगा, आरोग्य सेतु ऐप ज़रूरी है और साथ ही एक तिहाई कैपेसिटी के साथ ही संचालन धीरे धीरे शुरू किया जाएगा। एविएशन मंत्री HARDEEP PURI ने बताया कि सबकी सहमति से ही हमने 25 मई से कैलिब्रेटेड तरीके से उड़ानों का संचालन शुरू करेंगे। गर्मियों के शेड्यूल 2020 के हिसाब से एक तिहाई कैपेसिटी के हिसाब से संचालन होगा। किराए को लेकर HARDEEP PURI ने कहा कि रूट्स को सात सेक्शन में बांटा गया है, उसी के आधार पर किराया लिया जाएगा। आपको बता दें कि दिल्ली से मुंबई का किराया के लिए मिनिमम पैंतीस सौ रुपये और मैक्सिमम दस हज़ार होगा, जो 90 मिनट से 120 मिनट की कैटेगरी में आता है।